आप सबको मेरा नमस्ते यह जो टुटॉरल है यह कोवीड में कैसे स्तानपान कराना उसके लिए हम बोगों ने बनाया था जब भी कोवीड चालो और तभी यह बहुत सारे ओर्गनाजिशन्स है वो हमारे पास आई और हमें बताया कि आप एक टुटॉल बनाई है जिसे अगर कोवीड मा को कोवीड हुआ है तो वो कैसे स्तानपान करा सकती है ठीक है बहुत सारे ऐसी मिध्या है थी कि संपान कराना चाहिए नहीं कराना चाहिए यूँनों कैसे हाद दोना चाहिए मास पहना चाहिए नहीं पहना चाहिए बहुत सारे ऐसी मिध्या है थी कि बच्ची को मा के साथ रखना चाहिए नहीं रखना चाहिए तो यह हम लोग ने जो कुछ आया तो ये टुटारिल आप मदर को दिखा सकते हैं और आप भी समझ किजे कि कैसे ये स्थिती में बच्चे को कैसे मा का दूद पिलाना है ठीक है धन्यवाद कोविड नाइंटीन के दौरान स्तन पान कराने के विशय पर बने इस पोकन टुटारियल में आपका स्वागत है इस टुटारियल में हम सीखेंगे कोविड नाइंटीन क्या है कोविड नाइंटीन के दौरान स्तन पान कराने के लिए क्या दिशा निर्देश हैं आईए पहले समझते हैं कि COVID-19 क्या है? COVID-19 एक संक्रमित बिमारी है, जो कोरोना वाइरस नाम के वाइरस से होती है. ये वाइरस दुनिया भर में फैल चुका है. जब इस से संक्रमित व्यक्ती खांसता या छींकता है, तो छोटी-छोटी बूंदे मुझ से निकलती हैं. इनी छोटी बूंदों में कोरोना वाइरस होता है. यही संक्रमित बूंदे जब किसी दूसरे व्यक्ती के शरीर में प्रवेश करती हैं, तो संक्रमन फैलने लगता है. ये संक्रमित बूंदे हवा में एक से दो मीटर के दाइरे में फैल सकती हैं और किसी सतह पर बैठ जाती हैं जहां वे कई घंटों या कई दिनों तक जीवित रह सकती हैं बाकी के लोग उस संक्रमित सतह को अपने हाथों से छूते हैं और फिर अपनी आँखें नाक या मूँ वे बिना हाथ धोये छू लेते हैं तो इस तरह से भी संक्रमन दूसरे वेक्तियों में फैल जाता है संक्रमित वेक्ति में बिमारी के लक्षन दिखने से पहले भी वो दूसरे वेक्तियों में वाइरस फैला सकते हैं इस वाइरस के अभी तक गर्भाशे में फैलने के कोई स्पष्ट सबूत नहीं मिले हैं संक्रमित मा के दूद में भी ये वाइरस अभी तक नहीं पाया गया है और इस वाइरस के स्तनपन के जरिये फैलने के भी अभी कोई सबूत नहीं मिले हैं कोरोना वाइरस से संक्रमन के चिकित्स की ये लक्षन अलग-अलग हैं बुखार, खासी, सांस लेने में तकलीफ, ठकान, सरदर्द, गले में तकलीफ ऐसे कुछ आम लक्षन हैं उल्टी होना, दस्त लगना, छीके और आंख आना कुछ असामाने लक्षन हैं ऐसा भी हो सकता है कि संक्रमित व्यक्ति में ऐसे कोई भी लक्षन दिखाई ना दें नवजात और शिशू को COVID-19 से खत्रा कम है छोटे बच्चों में COVID-19 के बहुत कम पक्के केस सामने आएं हैं अधिकतर संक्रमित शिशूों में वाइरस के कम से कम या कोई भी लक्षन नहीं पाए गए हैं चलिए अब COVID-19 के दौरान स्तन पान कराने के लिए जरूरी दिशा निर्देशों पर बात करते हैं स्तन पान सभी शिशूों के लिए बहुत जरूरी है सभी शिशूों को शिशू आहार दिशा निर्देशों के मानकों के हिसाब से आहार मिलना चाहिए शिशु के जनम के एक घंटे के बीतर ही स्थन पान की शुरुवार हो जानी चाहिए और 6 महीने तक सिरफ स्थन पान जारी रखना चाहिए यदि जरूरी हो तो मा के स्थन से निकाला हुआ दूद भी शिशु को पिलाया जा सकता है शिशु के 6 महीने की उमर पूरी होने पर पूरक आहार की शुरुआत करनी चाहिए और स्तन पान शिशु के 2 साल का होने तक जारी रखना चाहिए स्तन पान कराना, स्तनू से निकाला हुआ दूद पिलाना और पूरक आहार खिलाना जरूरी कौशल है हमारे दूसरे टुटोरियल में इन विशेयों पर बात की गई है कृपया हमारे वेब साइट पर जाकर आप Health and Nutrition श्रिंखला में जरूरी वीडियो जरूर देखें COVID-19 के दौरान शिशु को आहार देने में साफ सफाई का विशेश खयाल रखना चाहिए शिशु को छूने से पहले और बाद में मा को 20 सेकेंड तक अपने हाथ दोने चाहिए मा को स्तन पान कराने और स्तन से निकाला हुआ दूद पिलाने से पहले और बाद में भी हाथ दोने चाहिए हाथ साफ करने के लिए एलकोहल वाले सैनिटाइजर का इस्तमाल भी कर सकते हैं अगर मा COVID-19 की संदिक्त या संक्रमित मरीज हैं तो उन्हें मेडिकल मास्क की जरूरत होगी स्तन पान कराते समय मा को मास्क पहनना चाहिए और स्तन से निकाला हुआ दूद पिलाते समय भी चाहिए इसे दोबारा इस्तिमाल नहीं करना चाहिए मा को मास्क के बाहरी सतह कभी नहीं चूननी चाहिए उसे मास्क को पीछे से निकालना चाहिए अगर ऐसा हो जाए कि मेडिकल मास्क उपलब्ध ना हो तो उस समय मा को टिशू पेपर या एक साफ कपड़ा या एक रुमाल का इस्तिमाल करना चाहिए मा को छींकते और खासते वक्त इसे चेहरे पर लगा लेना चाहिए फिर इसे तुरंट कूडे दान में फैंक कर अपने हाथ धो लेने चाहिए गंदा टिशू पेपर या कपड़ा या रुमाल जितनी जल्दी हो सके बदलते रहना चाहिए अगर मेडिकल मास्क ना उपलब्ध हो तो कपड़े से बने मास्क भी इस्तिमाल कर सकते हैं मा को हर बार दूद पिलाने से पहले स्तन को धोने की जरूरत नहीं है लेकिन खासते या छीकते समय चाती पर बूंदे पर जाएं तो स्तन साफ कर लेने चाहिए स्तन को धोने के लिए साबुन और गरम पानी से कम से कम 20 सेकिंड तक सफाई करनी चाहिए शिशु की देखबाल करने वालों को भी शिशु को चूने से पहले और बाद में हात धोने चाहिए कमरे के फर्ष और बाकी की सतेहों को रोज साफ और संक्रमन रहित बनाए रखना जरूरी है कुछ संक्रमित माएं इतनी बिमार हो सकती हैं कि वे शिशु को स्तनपान न करा सकें। ऐसे में शिशु को मा के स्तनों से निकाला हुआ दूद पिलाया जाना चाहिए। नर्स या परिवार का सदस्य शिशु को ये दूद पिला सकते हैं। ध्यान रहे दूद पिलाने वाला व्यक्ति किसी संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में ना आया हो शिशु या दूद को चूने से पहले उन्हें 20 सेकेंड तक अपने हाथ धोने चाहिए हाथ धोने के बाद उन्हें मास्क भी पहनना चाहिए स्तनों से निकाला हुआ दूद शिशु को बिना गरम किये ही पिलाया जा सकता है स्तनों से निकाले हुए दूद को इकठा करना और उसका रख रखाव बड़ी साबधानी से करना चाहिए मा के ठीक होते ही स्तन पान की शुरुआत फिर से करनी चाहिए अगर संक्रमित माएं जादा बिमार हो और स्तनों से दूद ना निकाला जा सके तो शिशु को पोशन देने के लिए दूसरे विकल्पों का उप्योग कर सकते हैं कोशिश करें दानी मा का दूद किसी माओं के दूद इकठा करने वाले बैंक में मिल सके शिशु को दूसरी मा का दूद पिलाते रहना चाहिए जब तक उसकी मा ठीक ना हो जाए अगर किसी और मा का दूद ना मिल सके तो मा के ठीक होने तक वेट नर्सिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं वेट नर्सिंग का मतलब है शिशु को किसी दूसरी मादवारा स्तन पान कराया जाना अगर वेट नर्सिंग ना हो सके तो शिशु को पशु का दूद पिलाया जा सकता है हमेशा पशु का दूद उबाल कर ही शिशु को पिलाना चाहिए साथ ही इन सभी विकल्पों पर अपने स्वास्त सेवक की सला जरूर लें डिब्बे वाला पाउडर दूद का प्रयोग ना करें ना ही दूद की पोतल का और ना ही प्लास्टिक, रबर या सिलिकॉन निपल का प्रयोग करें मा के ठीक होने पर उसे स्तनपान शुरू कराने में मदद करें शिशु और मा के त्वचा से त्वचा के संपर्क कराने की प्रक्रिया भी करते रहें ये प्रक्रिया शिशु के जनम लेते ही शुरू करनी चाहिए भले ही मा कोविड-19 से संक्रमित हो इस प्रक्रिया से मा को स्तनपान शुरू कराने में मदद मिलेगी कंगारू मदर केर पधती मा से शिशु को दिन रात मिलनी चाहिए स्तनपान और त्वचा से त्वचा के संपर्ख की प्रक्रिया शिशु की मृत्यू के खत्रे को कम कर देती है ये प्रक्रिया शिशुको ततकाल और आजीवन स्वास्थ और विकास प्रदान करते हैं। स्टनपान से माओं में स्टन और अंडाशे के कैंसर के खत्रे को कम किया जा सकता है। ये सभी लाब विशेश मायनू में उनके संक्रमित होने के खत्रे से कई जादा बड़े हैं। आखिर में मा और परिवार के सदस्यों को चिंताजनक लक्षनों के बारे में भी जरूर सला देनी चाहिए। उन्हें शिशु में चिंताजनक लक्षन देखने के लिए प्रशिक्षित किया जाना चाहिए। अगर उन्हें ऐसे लक्षन दिखें तो उन्हें तुरंत डॉक्टर को बताना चाहिए। इस टुटॉरियल में दिये गए दिशा निर्देश अभी तक उपलब्ध सीमित सूचना पर आधारित हैं। जैसे ही नई जानकारी उपलब्ध होगी, वैसे ही कुछ सुझावों में बदलाव किया जा सकता है। कृप्या इन दिशा निर्देशों का उप्योग नवीन्तम सरकारी अधीनियमों के साथ करें। इसी के साथ यह टुटॉरियल समाप्त होता है। यह स्कृप्ट विने कुमार द्वारा अनुवादित है। आयाईटी बॉम्बे से मैं बेला टोनी आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद। यह स्कृप्ट विदाए लेती हूँ।